टीवी इंडस्ट्री से बेहद चौंकाने वाली खबर सामने आई है। महज 32 साल की उम्र में टीवी के मशहूर एक्टर और कास्टिंग डायरेक्टर Aditya Singh Rajput का निधन हो गया है। ये वही Aditya Singh Rajput है जो Splitsvilla सीजन 9 और गंदी बात में नजर आए थे। Aditya Singh Rajput की बॉडी उनके घर से ही बरामद हुई है। दरअसल पूरा मामला कुछ यूं है कि आदित्य अपने घर के वॉशरूम में बेहोश पाए गए थे। आदित्य अंधेरी की एक बिल्डिंग में अपने दोस्त के साथ रहते हैं। उसी दोस्त ने देखा कि आदित्य बेहोश पड़े हुए हैं वॉशरूम में। आनन फानन में वो आदित्य को अस्पताल लेके गए और अस्पताल में डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। कुछ सूत्रों ने यह भी बताया है कि Aditya Singh Rajput का निधन ड्रग ओवरडोज की वजह से हुआ है। डॉक्टर्स ने उनकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही है और इन्वेस्टिगेशन के बाद ही ये साफ हो पाएगा कि उनकी मृत्यु का कारण क्या था। वैसे आपको बता दें कि आदित्य एक्टर से ज़्यादा एक कास्टिंग डायरेक्टर के तौर पर मशहूर थे। उन्होंने पॉप कल्चर नाम का अपना एक कास्टिंग एजेंसी भी खोल के रखा है। महज 17 साल की उम्र में उन्होंने ग्लैमर इंडस्ट्री में कदम रख दिया था। आदित्य वैसे दिल्ली के रहने वाले हैं। उनकी एक बहन है और एक भाई भी है। उनके परिवार वालों को भी ये खबर लग चुकी है कि उनकी मृत्यु हो चुकी है। आपको बता दें कि Aditya Singh Rajput को पहली बार रियलिटी शो Splitsvilla से पॉपुलैरिटी मिली थी। कास्टिंग डायरेक्टर के तौर पर उनकी इंडस्ट्री में अच्छी खासी पहचान है। उन्होंने 300 से ज़्यादा टीवीसीज में काम किया है। जब वो शुरू में मुंबई आए थे तो वो एक्टिंग में बहुत स्ट्रगल कर रहे थे और उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो स्ट्रगलर्स को मौका देंगे और उन्होंने पॉप कल्चर नाम की अपनी एक कास्टिंग एजेंसी शुरू की। इसी के अलावा वो एक नामी प्रोडक्शन हाउस के साथ भी काम कर रहे हैं। आदित्य ने बहुत सी फिल्मों में भी काम किया, जिसमें से उनकी एक मशहूर फिल्म है क्रांतिवीर मैंने गांधी को नहीं मारा। इसके अलावा वो टीवी शो CIA में भी नजर आ चुके हैं। Aditya Singh Rajput को एक पार्टी पर्सन के तौर पर जाना जाता था। बीते कल यानी कि 21 मई को वो पार्टी करते हुए नजर आए थे। उन्होंने उसकी कुछ तस्वीरें अपने इंस्टा हैंडल के ज़रिए शेयर भी की है और उनके इन तस्वीरों को देखकर ये साफ नज़र आ रहा है कि वो किसी डिप्रेशन से नहीं गुजर रहे थे। तो इससे ये साफ होता है कि ये सुसाइड का तो मामला बिल्कुल भी नहीं है। फिलहाल पुलिस अपनी छानबीन कर रही है और बहुत ही जल्द ये भी सामने आ जाएगा कि आखिरकार आदित्य का निधन क्यों हुआ।